नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आप सबका दोस्त Saurabh Kumar और मैं स्वागत करता हूं आपके अपने हिंदी यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Saurabh Kumar एकेडमी। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं UPSC की तरफ से CAPF के वैकेंसी निकली हुई है, उसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, क्या क्या एलिजिबिलिटी होगी, क्या फ़ीस होगा, क्या क्या चीज़ें चाहिए होंगी, उन सब के बारे में हम बात करेंगे। ऑफिशियल पीडीएफ ही है उसकी। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल, बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिले। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो पीडीएफ में देख सकते हैं UPSC की तरफ से है और लास्ट डेट जो है इसकी क्या रहेगी, सात नौ दो हज़ार बीस, मतलब सात सितंबर 2020 जो है इसकी लास्ट डेट होगी। और किसके लिए निकली, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स, वो भी असिस्टेंट कमांडेंट के लिए। ठीक है, और ये ऑफिशियल वेबसाइट है U P S C dot G O V dot in पे आप जाके बाकी चीज़ें देख सकते हैं, अगर जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें आपको देखनी है। अब इसके लिए अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, अगर आप, आपको अप्लाई करना है तो ये वेबसाइट दे रखी U P S C online dot N I C dot in, इस पर क्लिक करेंगे, इस पर जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। ओके, और दूसरी चीज़ आपको अगर डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या चाहिए कि आपके पास फ़ोटो आईडी कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड, वोटर कार्ड, कुछ ना कुछ, ड्राइविंग लाइसेंस, ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए कम से कम। ठीक है, जिस पे करेक्ट नाम हो, आपके सर्टिफिकेट वगैरह से मिलता हो। आगे देखते हैं, अगर हम बात करें फ़ीस की तो फ़ीस कितनी होगी। फ़ीस जो होगी सबके लिए, चाहे जनरल हो गया, ओबीसी हो गया या ईडब्ल्यूएस हो गया, तो उन सब के लिए फ़ीस कितनी है, दो सौ है। बाकी S C S T, S C S T या फिर वुमेन कैंडिडेट के लिए कोई भी फ़ीस नहीं है, कोई भी फ़ीस नहीं होगी। ठीक है, अगर हम बात करें लास्ट डेट कब है फ़ीस भरने की, तो वो है आपकी सात सितंबर 2020 तक, वो भी छः बजे तक। ठीक है, और विड्रॉ करने की डेट कब है, चौदह सितंबर से लेके बीस सितंबर के बीच में आपकी विड्रॉ करने की डेट है।
अब आगे देखते हैं इसके अंदर क्या दे रखा है कि for both writing and making answer sheet in the O M R sheet candidate must must use black ball point pen. ठीक है, तो आपका क्या होगा, ओ एम आर शीट पे होगा सारी चीज़ें और आपको पेन लेके जाना है। ठीक है, पेन से फिल करोगे आप, वो भी कौन सा होना चाहिए, ब्लैक बॉल होना चाहिए। आगे देखते हैं कि पोस्ट किसके लिए निकली हुई है। तो पोस्ट देखें तो हम BSF के लिए 78 निकली हुई है। ठीक है, CRPF के लिए 13 पोस्ट निकली हुई है, सीआईएसएफ के लिए 69 पोस्ट निकली हुई है, ITBP के लिए कितनी है, 27 पोस्ट निकली हुई है, और SSB के लिए कितनी है, 22 पोस्ट जो है इसमें निकली हुई है। ठीक है, अब हम बात करें एग्जामिनेशन सेंटर की, तो ये जो जितनी भी चीज़ें हैं आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लें इसका। ये क्या है, आपका एग्जामिनेशन सेंटर पड़ेगा यहाँ पे इन जगहों पे। अब ये किसके बेसिस पे है, फर्स्ट अप्लाई और फर्स्ट लॉट, इसके बेसिस पे आपको सारी चीज़ें होंगी। तो आप पहले अगर अप्लाई करेंगे तो पहले आपको सीट मिली जाएगी, इसके हिसाब से, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी अप्लाई कर देना इसके लिए। इंडिया की नेशनैलिटी होनी चाहिए। और देखते हैं क्या दे रखा है। तो आपका क्या होगा, देखो क्या दे रखा है इसके अंदर कि along with the detailed application form which is which will be required to be submitted online by the candidate who after qualifying on the result of the written paper part of the examination are also declared qualified in the physical standard, physical efficiency test and medical standard test. तो पहले क्या होगा, आपका रिटर्न होगा, रिटर्न आप क्वालिफाई करते हैं तो आपका फिजिकल होगा, और फिजिकल क्वालिफाई करते हैं तो आपका क्या होगा, मेडिकल होगा। तो ये तीन चीज़ें जो हैं आपकी होंगी। सबसे पहले आपको रिटर्न क्वालिफाई करना पड़ेगा, तभी आप इन सब चीज़ों के बारे में कर सकते हैं आगे। फ़ीस की बात बताई दी है मैंने आपको कि जो फ़ीस है S C S T female candidate के लिए कोई नहीं है, बाकी सबके लिए कितनी है, दो दो सौ रुपये जो होगी आपकी फ़ीस होगी, एप्लीकेशन फ़ीस। आगे देखते हैं पीडीएफ में।
अगर हम बात करें कि सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर सिलेक्शन प्रोसीजर में क्या होगा कि आपका रिटर्न एग्ज़ाम होगा। पहले तो आपका रिटर्न एग्ज़ाम होगा, उसके अंदर क्या कह रहा है कि ये दो पेपर होंगे आपके। कितने पेपर होंगे? दो पेपर होंगे। दो पेपर देना होगा आपको। वो भी कब, किस तारीख को होगा? 20 दिसंबर को आपका एग्ज़ाम होगा। 20 दिसंबर 2020 को आपका एग्ज़ाम होगा। पहला पेपर जो होगा वो कितने बजे होगा? 10 बजे होगा। 10 बजे से लेके 12 बजे तक होगा। और दूसरा पेपर जो होगा आपका 3 घंटे का होगा, वो 2 बजे से लेके 5 बजे तक होगा। तो 3 घंटे का आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। और अगर हम बात करें पेपर वन, तो पेपर वन जो है आपका ढाई सौ मार्क्स का होगा। पेपर वन जो है आपका ढाई सौ मार्क्स का होगा, जिसके अंदर आपका क्या होगा, जनरल एबिलिटी और इंटेलिजेंस का टेस्ट होगा, ठीक है। और जो क्वेश्चन जो आएंगे वो क्या होंगे, मल्टीपल चॉइस होंगे, मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, और हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। सेकंड पेपर जो होगा आपका जनरल स्टडीज़ होगा, एसे और कॉम्प्रिहेंशन होगा, ठीक है। आपको एसे वगैरह लिखना होगा, और वो कितने मार्क्स का होगा, 200 मार्क्स का होगा। वो कितने नंबर का है, 200 मार्क्स का होगा। आप ये अगर क्वालिफाई करते हैं पेपर वन और पेपर टू, तो उसके बाद क्या होगा, आपका फिजिकल टेस्ट होगा, ठीक है। फिजिकल टेस्ट के बारे में बात कर लें कि क्या-क्या होगा इसके अंदर पूछा जाएगा। तो, अ, सबसे पहले क्या होगा, फिजिकल टेस्ट में आपको अगर मेल हैं तो उनके लिए 100 मीटर की रेस कराई जाएगी, जो आपको 16 सेकंड के अंदर करनी होगी। और फीमेल के लिए कितनी करनी होगी आपको, महिलाओं के लिए कितनी करनी है, 18 सेकंड के आपके अंदर कंप्लीट करना है। उसके बाद दूसरी रेस है आपकी 800 मीटर की रेस है। 800 मीटर की रेस है जो आपको कितने टाइम में करना है, 3 मिनट 45 सेकंड में आपको करना है ख़त्म। और महिलाओं के लिए कितना है, 4 मिनट 45 सेकंड के अंदर आपको 800 मीटर कवर करना है। फिर इसके बाद तीसरा क्या होगा, आपका लॉन्ग जंप होगा। तो मेल्स कैंडिडेट के लिए कितना होगा, 3.5 मीटर आपको कूदना पड़ेगा, जिसके लिए आपको 3 चांसेस मिलेंगे। और फीमेल कैंडिडेट के लिए कितना होगा, 3 मीटर कूदना होगा, जिसके लिए उन्हें 3 चांसेस मिलेंगे। शॉर्ट पुट भी होगा, कितने का, 7.5 का, तो वो भी, अ, मेल कैंडिडेट के लिए होगा, फीमेल के लिए नहीं होगा, जो कितना होगा, 4.5 मीटर का होगा। एक चीज़ और नोट करने वाली है कि अगर फीमेल जो अगर प्रेग्नेंट है तो उन्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक है, रिजेक्ट कर दिया जाएगा।
अब ये आप कर देते हैं तो आपका क्या होगा, इंटरव्यू होगा, ठीक है, इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू कितने मार्क्स का होगा, डेढ़ सौ मार्क्स का होगा, इंटरव्यू होगा। और जो उसके बाद क्या होगा, आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी, ठीक है, फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी, जो आपका इंटरव्यू में मार्क्स है, रिटर्न में जो है और फिजिकल टेस्ट में जितने भी आपके मार्क्स हैं उन सबको मिला के एक फाइनल मेरिट लिस्ट आपकी आएगी। अगर हम बात करें सिलेबस की, तो सिलेबस में क्या-क्या होगा, तो पहला आपका जनरल एबिलिटी है और इंटेलिजेंस टेस्ट होगा, ठीक है। उसके अंदर क्या है आपका general mental ability, general science, current affair and national and international importance और इंडियन पॉलिटी, इकोनॉमी, ठीक है, और हिस्ट्री ऑफ इंडिया और इंडियन एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी आएगा। अगर हम देखें जनरल मेंटल एबिलिटी के अंदर तो वही आपका रीजनिंग आ गई, लॉजिकल रीजनिंग, मैथ्स वगैरह आ गई, ठीक है। जनरल साइंस के अंदर क्या आ जाएगा आपका, general awareness, scientific temper, comprehension, ये सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं, जो बायोटेक्नोलॉजी है, जो भी बेसिक साइंस की चीज़ें हैं वो सब आप पढ़ के जाना। करंट अफेयर तो खैर पूछ पूछेगा ही, तो करंट अफेयर ज़रूर करके जाना। अब दूसरी इंडियन इकोनॉमी और पॉलिटी के बारे में पढ़ लेना, ठीक है। हिस्ट्री, हिस्ट्री भी कर लेना और ज्योग्राफी भी कर लेना। दूसरा पेपर जो है आपका जनरल स्टडीज़ एसे और कॉम्प्रिहेंशन का होगा, जिसके अंदर ऐसे क्वेश्चन जो भी पूछे जाएंगे आपके टोटल कितने होंगे, अस्सी मार्क्स का होगा। कितने मार्क्स का होगा, एटी मार्क्स का होगा, ठीक है। और पार्ट बी जो होगा आपका कम्युनिकेशन, लैंग्वेज स्किल, इन सब के बारे में होगा, वो भी इंग्लिश मीडियम के अंदर होगा, ठीक है। इंग्लिश में ही आपको टाइप करना होगा, जो कितने मार्क्स का होगा, एक सौ बीस मार्क्स का होगा, ठीक है दोस्तों। तो आज की वीडियो में इतना ही, ठीक है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। अगर वीडियो से आपको थोड़ी बहुत भी इंफॉर्मेशन मिली है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, ठीक है। काफ़ी अच्छी पोस्ट है ये, इसके लिए अप्लाई करना ना भूलें, ठीक है। जल्दी से जल्दी अप्लाई करें और उसके हिसाब से आपको सीट अलॉट कर जाएगी, आपका टेस्ट वगैरह ले लिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। अगर और कोई डाउट वगैरह है तो आप कमेंट करके कमेंट सेक्शन पे पूछ सकते हैं मुझसे। Thanks for watching.